नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Rinky Education में। और EMRS में बहुत बड़ी अध्यापक भर्ती आई है। जो टीजीटी और पीजीटी के कुल पद हैं वो सात हज़ार नौ सौ छब्बीस हैं। और जनरल कैटेगरी के लिए अगर हम आयु सीमा की बात करें तो 18 से 35 साल तक है। मीन्स की जनरल कैटेगरी के जो भी कैंडिडेट हैं वो 18 से लेकर 35 साल तक के जो भी कैंडिडेट्स हैं वो इन फॉर्म को भर सकते हैं। अगली बात हम करें इनकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है EMRS में, वो भी हम आगे चलकर देखेंगे। और EMRS की पोस्टिंग कहाँ पे होती है, कहाँ कहाँ ये स्कूल है, वो भी सारी चीज़ों को हम विस्तार से डिस्कस करेंगे। मैं टीजीटी और पीजीटी की ये भर्ती है, टीजीटी के कुछ ज़्यादा पद हैं और उससे थोड़े कम पीजीटी के पद हैं, और टोटल पद हैं वो सात हज़ार नौ सौ छब्बीस हैं। इस भर्ती के बारे में देखिए, ये भर्ती पहले भी आई थी, बहुत सारे कैंडिडेट्स पहले चूक गए थे फॉर्म भरना, उनके लिए अब सुनहरी मौका है। इनका तो एग्ज़ाम भी होने वाला था, बट ऐन मौके पर इनको रीओपन कर दिया गया है। अब हम बात करेंगे कि सात हज़ार नौ सौ छब्बीस पद हैं, इन भर्ती को अप्लाई कौन कर, कर सकता है, इन, इन पोस्टर्स को वो डिस्कस करेंगे। बीएड, सी टेट जो भी क्वालिफिकेशन है वो डिस्कस करेंगे, सारी चीज़ों को देखेंगे। बस आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखें। देखिए, सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ EMRS होता क्या है। तो एक स्कूल है ये जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के अंडर आते हैं, ठीक है। मीन्स की भारत सरकार के स्कूल हैं। भारत सरकार में एक डिपार्टमेंट है, वो है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स, तो उसके अंडर ये स्कूल आते हैं। और जो भी ट्राइबल एरिया हैं, इनकी जो एम है वो ट्राइबल एरिया में जो स्टूडेंट्स हैं, जो बच्चे हैं, जो पढ़ाई से अलग हैं, मीन्स की जिनको एजुकेशन नहीं मिल पाता, उनके लिए इन स्कूल्स का जो एम है वो है कि इन, इन उन बच्चों को एजुकेशन देना। तो ये स्कूल का असल में नाम क्या है, वो है Eklavya, Eklavya model residential school. E पे एकलव्य, एम पे मॉडल, are पे रेजिडेंशियल, एस पे school, Eklavya model residential school, तो इनका ये फुल नेम है। अब हम बात करते हैं आगे, ये इनका जो पूरे का पूरा इंडेक्स है कि भाई इस जो भी हम ये एडवर्टाइजमेंट देख रहे हैं कि उस उसमें ये सारी चीज़ें होंगी, तो वो सारी चीज़ें हम देखते हैं। अब हम बात करते हैं ऑब्जेक्टिव, जो मैंने आपको बता ही दिया है कि ऑब्जेक्टिव मैंने आपको बता दिया था। इनकी फ़ीस देख लीजिए एक बार, इनमें प्रिंसिपल की भी कुछ पोस्टर्स हैं, उसके लिए एक्सपीरियंस वगैरह मांगा गया है। पीजीटी की जो फ़ीस है वो पंद्रह सौ रुपये है। पहले हम सभी चीज़ों को डिस्कस पीजीटी को करेंगे, उसके बाद टीजीटी को करेंगे, क्योंकि ये दो अलग अलग यहाँ पे नोटिफिकेशन आए हैं। पहला नोटिफिकेशन हम डिस्कस करेंगे पीजीटी की।
उसके बाद जो चीज़ें हम वो देख लेते हैं कि पॉइंट नंबर ग्यारह बारह पे ये फ़ीस वगैरह के बारे में है। अब ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ देखते हैं इनमें जो पोस्टर्स की किस कैडर में कितनी पोस्टर्स हैं। तो सबसे पहले प्रिंसिपल की 303 पोस्ट है और पीजीटी की मीन्स की पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की बाईस सौ छः पोस्टर्स हैं, ठीक है टोटल। तो अकाउंटेंट की तीन सौ इकसठ है और जेएसए की जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की फाइव नाइन मीन्स की सेवन हंड्रेड फिफ्टी नाइन पोस्टर्स हैं। लैब अटेंडेंट की थ्री हंड्रेड सेवेंटी थ्री पोस्टर्स हैं और टोटल पोस्टर्स बनती हैं फोर थाउजेंड सिक्सटी टू। अब हम बात करते हैं प्रिंसिपल को ग्रुप ए का ए ग्रुप दिया हुआ है और ग्रुप बी दिया हुआ है इन्होंने पीजीटी को, जो कि है बहुत सारे राज्यों में भी है, ग्रुप बी की पोस्टर्स माना जाता है पीजीटी की पोस्टर्स को। टोटल आपने देख ही लिया कितनी पोस्टर्स हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं बाईस सौ छियासठ पोस्ट है टोटल पीजीटी की। उसको इन्होंने फर्दर डिवाइड किया है भाई किस में कितनी है। हिंदी की टोटल दो सौ छियालीस हैं, इंग्लिश की दो सौ हैं, मैथ की दो सौ चौवालीस हैं, केमिस्ट्री की एक सौ उनहत्तर हैं, फिजिक्स की एक सौ उनासी हैं, बायोलॉजी की दो सौ छत्तीस हैं, हिस्ट्री की एक सौ पचासी हैं, ज्योग्राफी की एक सौ चौवन है, कॉमर्स की एक सौ चालीस है, इकोनॉमिक्स की एक सौ इकसठ है, कंप्यूटर साइंस की एक सौ बहत्तर पोस्टर्स हैं। तो आगे चलकर हम बात करते हैं इनकी जो लैंग्वेज की एक सौ अस्सी पोस्ट है, ठीक है। और उसके बाद इनको अप्लाई कौन कर सकता है भाई, कोई भी इंडियन सिटीजन हो वो इनको अप्लाई कर सकता है। स्टेट वाइज कोई भी चक्कर नहीं है, आप किसी भी राज्य के हों, आप भारतीय होने चाहिए, किसी भी राज्य के हों तो आप इन पोस्टर्स को अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं इनके जो सैलरी स्ट्रक्चर के बारे में। जो पीजीटी के लिए है वो सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये से स्टार्ट होता है, लेवल एट का सैलरी है। हम आगे चलकर डिस्कस करेंगे कि इन हैंड इनको कितने रुपए मिलते हैं, डी ए टी ए वो सब चीज़ें मिलाकर, ठीक है। अगर हम आगे बात करें इनकी, अब हम बात करते हैं एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। ये प्रिंसिपल का एग्ज़ाम पैटर्न है, ठीक है। हाँ, अगर हम यहाँ पे पीजीटी के एग्ज़ाम पैटर्न की बा, बारे में बात करें तो वो ये है, ठीक है। हाँ, जो कि है आपका जी ए मीन्स की जी के प्लस करंट अफेयर आपकी दस नंबर की है, रीजनिंग एबिलिटी आपकी बीस नंबर की है, नॉलेज ऑफ आईसीटी दस नंबर की है, टीचिंग एप्टीट्यूड दस नंबर का है और एक नंबर का एक क्वेश्चन है, ये आप ध्यान रखिए। और अस्सी नंबर का आपका क्या है, डोमेन नॉलेज मीन्स की स्पेसिफिक सब्जेक्ट नॉलेज, जिस सब्जेक्ट से आप अप्लाई कर रहे हैं उससे अस्सी नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपका पचास नंबर का अदर पूछा जाएगा। टोटल एक सौ तीस मार्क्स यहाँ पे बनते हैं। टोटल यहाँ पे एक सौ तीस मार्क्स बनते हैं, जिसमें आपके पचास नंबर की आपकी GK, reasoning, knowledge of ICT, teaching aptitude, अस्सी नंबर का सब्जेक्ट रिलेटेड पूछा जाएगा और टोटल एक सौ तीस मार्क्स बनते हैं। और बीस मार्क्स का क्या है, लैंग्वेज कंपिटेंसी टेस्ट, ठीक है, जो एलसीटी बोलते हैं जिसे हम, वो है, जिसमें मेरे हिसाब से आपकी दस दस नंबर की होगी जनरल इंग्लिश और हिंदी, ठीक है, है ही है, होगी क्या, जनरल इंग्लिश और हिंदी दस दस नंबर की यहाँ पे है। तो this part is qualifying nature. जो ये बीस नंबर हैं ये क्वालिफाइंग नेचर हैं, आपको इनमें से चालीस परसेंट नंबर लेने पड़ेंगे, मीन्स कि बीस का चालीस, तो या मेरे हिसाब से ये बन गया आपके आठ नंबर बनेंगे यहाँ पे, बीस का चालीस परसेंट अगर हम ऐसे निकालें तो ठीक है, हाँ आठ नंबर बन गए आपके यहाँ पे। तो आठ नंबर आपको लेने होंगे इसको पास करने के लिए, बीस में से आठ नंबर। एक सौ तीस का आपका मेरिट बेस है, बीस नंबर का आपका क्वालिफाई बेस है। तो ये सारा यहाँ पे प्रोसेस है। अकाउंटेंट के लिए ये है। और उसके बाद हम सिलेबस की बात करें, सिलेबस मैंने आपको डिस्कस कर ही लिया उसका, पीजीटी का तो क्या क्या चीज़ें हैं वो सारी। हाँ, उसके बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो आपके पास ये चीज़ें होनी चाहिए जब आप एग्ज़ाम देने आओगे, वो सभी को पता होता है। एडमिट कार्ड होना चाहिए, वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए जैसे कि आधार कार्ड वगैरह, ठीक है। अब बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। पीजीटी की एज लिमिट क्या है? पीजीटी की एज लिमिट है चालीस साल, ठीक है। चालीस साल तक के जो भी कैंडिडेट्स हैं वो इन पोस्टर्स को भर सकते हैं। पीजीटी के लिए, टीजीटी के लिए थर्टी फाइव है, पीजीटी के लिए फोर्टी ईयर है, ठीक है। आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन की पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ जो क्वालिफिकेशन है वो है पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए, मीन्स कि आपके पास एमए होनी चाहिए, इनमें से किसी भी सब्जेक्ट के पास एमए या एमएससी, वो आपका सब्जेक्ट रिलेटेड देखा जाएगा। बस कहने का भाव है कि पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री यहाँ पे आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद जो अगली क्वालिफिकेशन है वो आप देख लीजिए, पार्ट बी में आपके पास बीएड भी होनी चाहिए, बीएड डिग्री होनी चाहिए आपके पास, जहाँ फोर ईयर इंटीग्रेटेड कोर्स होना चाहिए बीएड का। BEd is not required in case of integrated four year degree course, तो बीएड रिक्वायर्ड नहीं है। अगर बीएड है एक, जहाँ तो आपके पास बीएड होना चाहिए, या इंटीग्रेटेड कोर्स होना चाहिए फोर ईयर, ठीक है। उसके बाद पीजीटी कंप्यूटर के लिए एमसीए होनी चाहिए, या तो एमएससी होनी चाहिए आईटी या कंप्यूटर साइंस में, या एमसीए होनी चाहिए, और या एमई होनी चाहिए, या एमटेक होनी चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से। एज लिमिट वही चालीस साल है। अकाउंटेंट के लिए तीस साल है, जूनियर के लैब अटेंडेंट वगैरह के लिए चालीस साल है। तो ठीक है, कॉम्बिनेशन का आपको पता ही है कि सब्जेक्ट का क्या कॉम्बिनेशन बनता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें। धन्यवाद दोस्तों।